नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं how to learn astrology YouTube channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि सोने से पहले रात को तकिए के नीचे कौन सी कौन सी वे चीजें हैं जिन्हें रखना चाहिए, जिन्हें रखने से आपकी किस्मत का ताला कुछ इस प्रकार खुल जाता है कि जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। आपका दुर्भाग्य पूरी तरह से बदल जाता है सौभाग्य में। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों व रिश्तेदार घर में हर तरह की प्रगति के लिए व समृद्धि के लिए प्रतिदिन पूजा पाठ की जाती है। धर्म ग्रंथों व शास्त्रों में बहुत से छोटे-छोटे उपाय बताए हैं जिनका बहुत बड़ा महत्व है। यदि इनका सही तरीके से पालन किया जाए तो व्यक्ति की जिंदगी बदलते देर नहीं लगती। के साथ इसे शेयर अवश्य करें और कमेंट में जय बजरंगबली लिखना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, यदि कुछ खास चीजों को अपने रात के समय तकिए के नीचे रखकर सो जाएं तो आपकी वह मनोकामनाएं जो कि आपके मन में दबी रहती हैं वह भी खुद ब खुद पूरी हो जाती है। दोस्तों, यह उपाय इतना कारगर है और असरदार है कि इसे करने से ना सिर्फ आपके जीवन की समस्याएं खत्म हो जाती हैं, बल्कि आपके जीवन में धन की अगर कोई कमी है तो वह भी पूरी हो जाती है। अक्सर लोगों के जीवन में धन की कामना अवश्य रहती है। वह चाहते हैं कि उनके घर में और उनके जीवन में सदैव धन का आगमन होता रहे, धन की कोई कमी ना रहे। तो अगर आप भी चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली लिखना ना भूलें। दोस्तों, यह उपाय इतना खास है कि स्वयं श्री कृष्ण ने इस उपाय को बताया था। इस उपाय को करेंगे तो आप जैसे ही इसे आज करेंगे तो आपको कल से ही इसके परिणाम देखने को मिलने लगेंगे। तो आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय बजरंगबली लिख दें। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोस, ताकि आपको ये सभी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले और आप अपने जीवन में सभी उपायों को करके धनवान बन सकें। तो दोस्तों, अगर आपने मन बना लिया है कि आपको ये उपाय करना है तो आपको सबसे पहले हम इसके फायदे बता दें और फिर हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको ये प्रयोग करना है। दोस्तों, अगर आपके जीवन में आपको लगता है कि आपका दुर्भाग्य बहुत ही लंबे समय से चल रहा है या फिर धन से जुड़ी परेशानियां, कोई ना कोई परेशानी आपके जीवन में आए दिन आती ही रहती है, तो वह सभी समस्याएं आपकी क्षण भर में दूर हो जाएंगी। क्योंकि दोस्तों, यह उपाय इतना कारगर है कि आपके जीवन में से और आपके घर में से सभी नकारात्मक ऊर्जाओं को तुरंत समाप्त कर देता है और शरीर व मन में एक गजब सी सकारात्मक ऊर्जा का विकास होने लगता है, जिससे आपका दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाता है। दोस्तों, स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि लक्ष्मी साक्षात रूप से तुलसी में निवास करती हैं। इसीलिए तुलसी के पत्ते में ऐसी गजब सी शक्ति होती है कि जो भी दुर्भाग्य हो या फिर नकारात्मक ऊर्जाएँ हो, उसे वे अपने अंदर सोख लेता है। लेकिन दोस्तों, आपको इसे ऐसे ही तोड़ करके अपने तकिए के नीचे नहीं रख लेना है। आपको एक खास विधि के अनुसार ही इस पत्ते को तोड़कर रखना है। दोस्तों, अक्सर लोग ऐसे ही उपाय कर लेते हैं, उन्हें पूर्ण विधि का पता नहीं होता है, इसीलिए जब वे उपाय करते हैं तो उन्हें उसका फल प्राप्त नहीं होता है। लेकिन अगर किसी भी उपाय को पूर्ण विधि के साथ किया जाए तो उससे मिलने वाले परिणाम इतने गजब होते हैं कि आपकी जिंदगी बदलते देर नहीं लगती है। इसीलिए दोस्तों, हम आपसे प्रत्येक वीडियो में रिक्वेस्ट करते हैं, आपसे अनुरोध करते हैं कि आप वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि आपको पूरी विधि और पूरी जानकारी हो सके, ताकि आप हर एक उपाय को पूर्ण विधि विधान से करें और आपको पूर्ण फल की प्राप्ति हो। तो दोस्तों, आप भी इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। जय बजरंग बली कमेंट में लिखें, व चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही वीडियो को अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब भी आप सोने जाते हैं या फिर कोई भी व्यक्ति जब सोने जाता है तो सोने से पहले केवल अपने दुखों और समस्याओं के बारे में ही सोचता है कि उसके साथ सारा दिन या सारी जिंदगी में क्या-क्या दुख हुआ, किस-किस ने उसके साथ बुरा किया, क्या-क्या उसके साथ बुरा हुआ है। ऐसा करने से पूरी रात उसे चिंता सताती है और वह ठीक तरीके से नहीं सो पाता है, जिसकी वजह से उसका अगला दिन भी खराब हो जाता है। तो दोस्तों, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। दोस्तों, आपको क्या करना है कि आपको केवल रविवार व एकादशी के दिन को छोड़ करके आपको तुलसी के पांच पत्तों को सूर्य अस्त होने से पहले ही तोड़ लेना है। दोस्तों, तोड़े हुए पांच पत्तों को आपको साफ व स्वच्छ पानी से हो सके तो गंगाजल से धो लेना है और अपने घर में ही मौजूद भगवान श्री कृष्ण की किसी भी मूर्ति या फिर तस्वीर के सामने उन्हें चढ़ा देने हैं। दोस्तों, अगर आपको नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि भगवान श्री कृष्ण को तुलसी के पत्ते चढ़ाने से आपके सभी दुखों का नाश होता है। वह आपकी सोची हुई, वह मन में चल रही हर एक मनोकामना भी जल्दी पूरी हो जाती है। तो इसी प्रकार से आपको इस एक उपाय को करने से, इस एक उपयोग प्रयोग को कर लेने से अनेकों अनेक फायदे होते हैं। वैसे तो दोस्तों, भगवान सभी के मन की बात जानते हैं, इसीलिए बिना बोले ही आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। लेकिन फिर भी अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है या फिर आपका कोई कार्य अटका हुआ है जिसे आप पूरा करवाना चाहते हैं, तो आप तुलसी के पांच पत्ते भगवान श्री कृष्ण के सामने चढ़ा देने के बाद हाथ जोड़ करके अपनी मनोकामना श्री कृष्ण भगवान से एक बार अवश्य कह दें। उसके बाद इन पत्तों को वहीं पर रखे छोड़ देना है और जब आप रात को सोने जाएं तो उससे पहले उस तकिए के नीचे उन पांच तुलसी के पत्तों को उठा करके रख दें।
और जब आप रात को सोएँगे तो आपकी जितनी भी समस्त चिंताएँ हैं, दुर्भाग्य है, या फिर आपकी जितनी नकारात्मक ऊर्जाएँ वह शक्तियाँ आपके आसपास मंडरा रही हैं, वह सभी ये तुलसी के पत्ते सोख लेते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आपको प्रतिदिन ये उपाय करना है। अगले दिन आप इन पाँच तुलसी के पत्तों को कहीं भी बहते हुए जल में प्रवाहित कर सकते हैं या फिर एक जगह पर इकट्ठा कर लें और जब भी कभी आपका चक्कर लगे बहते हुए जल के पास जाने का, तब इन्हें एक साथ भी आप बहा सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप प्रतिदिन जाएँ और फिर बहा कर ही आएँ। आप चाहें तो इन्हें किसी भी घर में, किसी भी एक जगह पर इकट्ठा कर लें, किसी भी डब्बे में या कहीं पर भी, और वहाँ से जब भी आप कभी किसी बहते हुए जल के पास जाए तो इन्हें बहते हुए सामान के साथ आप बह दें। इस प्रकार से आप प्रतिदिन इस उपाय को करें। वह आप रविवार व एकादशी के लिए एक दिन पहले ही पाँच तुलसी के पत्ते तोड़ करके रख लें, ताकि आप इन उपायों को रविवार व एकादशी के दिन भी कर पाए। तो दोस्तों, यह थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि आपको किस प्रकार से तुलसी के पत्तों को अपने तकिए के नीचे रख लेना है, जिससे आपका सभी दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाए, आपके धन हानि आदि संकट समाप्त हो जाए, आपके घर में केवल खुशियाँ ही खुशियाँ हो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।